नमस्कार, स्वागत है सभी anganwadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ये जो आप लोग ऐप देख रहे हैं anganwadi का, जिस पे हम लोग लाभार्थियों का ओटीपी सत्यापित करते हैं, और ये जो आप लोग क्रोम ब्राउज़र देख रहे हैं, इस पे हम लोग लाभार्थियों का ओटीपी निकालते हैं। तो इसमें क्या हो रहा है कि जो क्रोम ब्राउज़र है उसमें आप लोग जैसे ओटीपी निकालने के angan का जो ऑफिशियल ऐप है उस वेबसाइट पर जब जाते हैं तो आपको कुछ इशूज़ देखने को मिल रहे हैं, जैसे मेंटेनेंस प्रॉब्लम लिख के आ रहा है, तो आपका जो ओटीपी है वो नहीं निकल पा रहा है। बहुत सारी anganwadi बहनें परेशान हैं कि ओटीपी कैसे निकालें, चूँकि लास्ट डेट जो है इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक ही रखा गया है, शायद इसके बाद वो आगे वाला डेट नहीं बढ़े, इसलिए आपको जितना जल्द हो सके सभी लाभार्थियों का ओटीपी निकाल के इस anganwadi का जो ऐप है उस पर सत्यापित कर लेना है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कैसे आप लोग ओटीपी निकालेंगे। जो मेंटेनेंस का प्रॉब्लम चल रहा था वो मेंटेनेंस का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है और आपको उसमें अब ओटीपी निकालने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। हम आपको ओटीपी निकाल के दिखाएंगे और वेरीफाई करके भी दिखाएंगे। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए, वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको ओटीपी वेरीफाई करने में प्रॉब्लम नहीं आए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे जो क्रोम ब्राउज़र आप लोग देख रहे हैं, सबसे पहले उसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं angan। आप angan लिखिए या फिर icds ऑनलाइन बिहार लिखिए। जैसे कि हमने यहाँ पे angan ही सिर्फ लिखा है। जैसे ही हम यहाँ पे angan लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि I C D S online dot Bihar dot N I C dot in का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद जैसे कि कई सारी anganbadi बहनों को यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही थी कि यहाँ पे टच करने के बाद उनका जो नेक्स्ट पेज ओपन हो रहा था उसमें मेंटेनेंस करके कुछ लिख रहा था, जो कि anganwadi बहनें काफ़ी परेशान थी। जैसे कि देखिए अब हम इस पर टच कर रहे हैं तो यहाँ पे इस प्रकार से आपका अगला पेज ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ नया चेंजिंग देखने को मिल रहा होगा। पहले इस प्रकार से नहीं दिखा रहा था, लेकिन यहाँ पे कुछ चेंजिंग किया गया है। बट आपको क्या करना है, यहाँ पे जो लिखा गया है कि यहाँ पे जो लिखा गया है कि क्लिक करें, तो आपको इसी पे डायरेक्टली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि आपका जो पेज है वो इस प्रकार से ओपन हो चुका है। जैसे कि हम लोग अपना ओटीपी वेरीफाई जैसे करते हैं वैसे ही आपका ये पेज ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद यहाँ पे लिखा है टोकन प्राप्त करने के लिए यहाँ क्लिक करें, तो आपको टोकन प्राप्त करने के लिए इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे हम लोग आधार से अपना टोकन प्राप्त करते थे उसी प्रकार हमको यहाँ पे आधार नंबर डाल देना है। आधार नंबर डालने के बाद फिर से यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया गया है, कैप्चा कोड यहाँ पे डाल देना है। जैसा लिखा रहेगा वैसा ही आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे टोकन प्राप्त करने वाले पे क्लिक कर देना है। चलिए एक आपको निकाल के दिखाते हैं कि निकल रहा है या नहीं। तो हमने यहाँ पे एक लाभार्थी का आधार नंबर डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया गया है उसको फिल कर लेते हैं।
तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे कैप्चा कोड और आधार नंबर डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पे टोकन प्राप्त करे वाले पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो टोकन है वो उस लाभार्थी का यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे मंथ दिखा रहा है, बारहवां मंथ यानी दिसंबर महीने का टोकन यहाँ पे आ चुका है। अब आपको क्या करना है, ये वाला टोकन आपको लिख लेना है। लिखने के बाद आपको क्या करना है, जो icds विभाग का ऑफिशियल ऐप है आंगनवाड़ी, उस पर आपको जाके इस ओटीपी को वेरीफाई करना है। चलिए हम आपको वेरीफाई करके दिखाते हैं कैसे वेरीफाई होगा। तो अब आपको ओटीपी वेरीफाई करने के लिए क्या करना है कि यहाँ पे जो आंगनवाड़ी का ऑफिशियल ऐप है इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे icds लाभार्थी वेरिफिकेशन ओटीपी, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपने अभी तक सिंक्रोनाइज नहीं किया होगा तो पहले सिंक्रोनाइज करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे नया बेनिफिशरी सूची लोड करेंगे, फिर उसके बाद ओटीपी सत्यापित करेंगे। तो आप सभी को इसके बारे में पता ही होगा। तो आपको क्या करना है, ये सारी चीज़ें करने के बाद आपको ओटीपी सत्यापित वाला पर क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे जो वित्तीय महीना दिखा रहा है इसको टच करेंगे और यहाँ पे दिसंबर महीना सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने कुछ लाभार्थियों का यहाँ पे ओटीपी वेरीफाई कर लिया है। जैसे कि इसमें भी कई सारी आंगनबाड़ी बहनों को ये प्रॉब्लम आ रही है कि उनका ओटीपी सत्यापित नहीं हो रहा है। तो आपको मैं करके दिखाऊंगा कि ओटीपी सत्यापित हो रहा है या नहीं। जैसे कि ओटीपी हम निकाल चुके हैं और यहाँ पे ओटीपी को डालने वाले हैं। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे हमने इस लाभार्थी का ओटीपी डाल दिया है। डालने के बाद ये जो सत्यापित करे का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस सत्यापित करे वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं ओटीपी वेरीफाइड सक्सेसफुली यहाँ पे लिख के मैसेज आ जाएगा। तो आपको क्या करना है कि सभी लाभार्थियों का बारी बारी से जितने भी आपने ओटीपी निकाले हैं सभी लाभार्थियों का यहाँ पे आप लोग डाल देंगे। डालने के बाद आपको क्या करना है, लास्ट में अपलोड टू सर्वर का जो ऑप्शन देख रहे हैं, इस अपलोड टू सर्वर वाले पे क्लिक करके सारे डेटा को अपलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप सभी को आज की इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी कि लाभार्थियों का ओटीपी कैसे निकालें और उसको वेरीफाई कैसे करें। तो आज की ये वीडियो आप सभी को कैसी लगी, वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।